एलिमेंट्री कैनाल की वॉल जो थी उसमें चार लेयर थी। टोटल कितनी लेयर थी? चार। सबसे पहली लेयर सिरोसा, दूसरी मस्कुलर लेयर, तीसरी सब म्यूकोसा और चौथी म्यूकोसा। और याद होगा सब म्यूकोसा जो थी वो areolar connective tissue, that is loose connective tissue की बनी थी। अरे उसी में तो ब्लड वेसल्स का, लिम्फ वेसल्स का नेटवर्क प्रेजेंट था। याद करो इनुलिन तो एक पॉलीसेकेराइड है which is polymer of beta fructose, beta fructose, जिसका काम जीएफआर को चेक करने का था, किडनी के फंक्शन को चेक करने का था। इसका मतलब मेरे दोस्त ये इनुलिन वर्ड क्या आ गया? ये इनुलिन वर्ड तो गलत वर्ड आ गया, इसलिए ये पॉइंट क्या हो गया? गलत, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये एक बड़ा ही प्यारा सा लल्लन टॉप सवाल आपकी स्क्रीन पे आया है डाइजेस्टिव सिस्टम वाले पोर्शन से, और डाइजेस्टिव सिस्टम के भी सबसे important portion that is mechanism of absorption of food, mechanism of absorption of food वाले पोर्शन से लिया गया बेटा, बड़े ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि फूड मटेरियल का absorption की कहानी। बच्चे एग्जैक्टली में हमें पता है फूड मटेरियल का digestion जो था वो स्मॉल इंटेस्टाइन में हो गया और कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में कन्वर्ट कर लिया। अब कॉम्प्लेक्स फूड को जब सिंपल फूड में हमने कन्वर्ट कर लिया तो अब उस डाइजेस्टेड फूड का absorption होगा और वो डाइजेस्टेड फूड जो था वो ल्यूमन ऑफ एलिमेंट्री कैनाल से म्यूकोसा वाली लेयर को क्रॉस करके किसमें जाएगा? ब्लड और लिम्फ में जाएगा। तो मैं ये कह दूं कि passing of digested food through from lumen of alimentary canal to blood और लिम्फ, इसी प्रोसेस को बोलते हैं absorption ऑफ फूड। और absorption ऑफ फूड में मोस्टली फूड मटेरियल एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब होके कहां जाता है? ब्लड में। लेकिन लिपिड्स जो थी वो एब्जॉर्ब होके कहां जाएगी? वो जाएगी लिम्फ में, लिम्फ में। तो अब सबसे पहले absorption की मैकेनिज्म सुनाता हूं, बड़े ध्यान से देखना, बड़े ध्यान से देखना। यस बच्चे, हमने बोला कि ये मेरे पास इंटेस्टाइनल ल्यूमन है जिसमें डाइजेस्टेड फूड मटेरियल मेरे पास पड़ा हुआ है, ये मेरे पास ब्लड वेसल है और ये मेरे पास क्या है? Intestinal mucosa, intestinal mucosa. आपको पता है कि एलिमेंट्री कैनाल की वॉल जो थी उसमें चार लेयर थी। टोटल कितनी लेयर थी? चार। सबसे पहली लेयर सिरोसा, दूसरी मस्कुलर लेयर, तीसरी सब म्यूकोसा और चौथी म्यूकोसा। और याद होगा सब म्यूकोसा जो थी वो areolar connective tissue, that is loose connective tissue की बनी थी। अरे उसी में तो ब्लड वेसल्स का, लिम्फ वेसल्स का नेटवर्क प्रेजेंट था। तो यस, ये जो ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है ये कौन से पार्ट में प्रेजेंट है? सब म्यूकोसा पार्ट में। तो कहने का मतलब एलिमेंट्री कैनाल से डाइजेस्टेड फूड जो था वो म्यूकोसा को क्रॉस करके सब म्यूकोसा में प्रेजेंट ब्लड में आ रहा है। मोस्टली फूड का absorption ऐसे ही हो रहा है। अब सवाल था कहानी क्या थी, बड़े ध्यान से सुनना।
हमने कहा कि सबसे पहले हमने बात किया ग्लूकोज के बारे में। बेटा थोड़े से अमाउंट में ग्लूकोज, थोड़ा सा अमाइनो एसिड एंड जितने भी नेगेटिव आयंस है, जितने भी नेगेटिव आयन है, वो सारे के सारे मटेरियल का absorption जो होता है वो absorption होता है सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा। किसके द्वारा होता है? सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा। और वो क्या हुआ? वो एलिमेंट्री कैनाल की ल्यूमन से ब्लड में जाएगा। किसके द्वारा? सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा। और जब भी सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा होता है उसमें एटीपी खर्च नहीं होता। मतलब वो कैसा प्रोसेस? आप कहोगे वो अपने पास है पैसिव प्रोसेस, वो अपने पास है पैसिव प्रोसेस। ठीक है जी, आगे बढ़ते। फिर हमने बोला थोड़े से अमाउंट में ग्लूकोज, थोड़ा सा amino acid and complete fructose, जितना भी फ्रक्टोज है डाइट में, यस अगर फ्रक्टोज गया तो जितना भी फ्रक्टोज है उन सबका absorption भी पैसिव प्रोसेस से होता है, पैसिव प्रोसेस से होता है। बोलो सर पैसिव प्रोसेस का मतलब? पैसिव प्रोसेस का मतलब कि उसमें एटीपी खर्च नहीं होगा, लेकिन यहां पे तो सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा गया था, higher concentration to lower concentration अपने आप चला गया, लेकिन यहां जाएगा वो जाएगा by the help of carrier protein. किसके हेल्प से? कैरियर प्रोटीन्स की हेल्प से जाएगा। और हमने बोला जब मटेरियल जो था उस मटेरियल का absorption by the help of carrier protein होता है तो उसे बोलते हैं फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट। क्या बोलते हैं? Facilitated transport. तो ध्यान रखना ग्लूकोज अमाइनो एसिड का absorption सिंपल डिफ्यूजन से भी हो सकता है, फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट से भी हो सकता है। किसके हेल्प से? कैरियर प्रोटीन के हेल्प से। और इन दोनों में ही एटीपी खर्च नहीं होते, ना तो सिंपल डिफ्यूजन में और ना ही फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट में। लेकिन जब भी कोई बात करे कि mostly glucose, galactose and mostly amino acid, उनका absorption कैसे होता है? बेटा जब भी मोस्टली ग्लूकोज अमाइनो ग्लूकोज का, गैलेक्टोज का या अमाइनो एसिड के absorption के बारे में बात करके चले तो ध्यान रखना इसका absorption में एटीपी खर्च होते हैं। मतलब यहां पे एटीपी जो था वो एडीपी में बदलेगा। अरे जब एटीपी एडीपी में बदलेगा तो उसको बोलते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट, क्योंकि उसमें एटीपी हो रहा है खर्च। कैसे? इनमें क्या होगा कि यहां पे अपने पास प्रेजेंट होते बेटा रिसेप्टर्स। इन रिसेप्टर्स में दो रिसेप्टर जो थे उनसे तो जुड़ते हैं Na plus, दो से तो क्या जुड़ते हैं Na plus, और तीसरे से ग्लूकोज का मॉलिक्यूल भी जुड़ सकता है, गैलेक्टोज का भी जुड़ सकता है एंड अमाइनो एसिड का भी जुड़ सकता है। हमने बोला इन तीनों में से कोई भी एक जुड़ जाएगा। चले तो जब भी पूछे कि बताओ ना mostly glucose, galactose and amino acid का absorption कैसे होता है, आप कहोगे वो होता है along with Na plus, along with Na plus. जिस डायरेक्शन में Na plus जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में ग्लूकोज जा रहा है, मतलब Na plus और ग्लूकोज कहां जा रहे हैं? साथ साथ जा रहे हैं, सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो मैंने बोला इनका हुआ वो हुआ किसके द्वारा? सिंपोर्ट ट्रांसपोर्ट के द्वारा।
सिम्पोर्ट ट्रांसपोर्ट के द्वारा। तो मोटी मोटी सी बात याद रखना कि glucose glucose and amino acid का absorption तीनों के तीनों तरीके से हो सकता है। सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू भी हो सकता है, फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट भी हो सकता है by the help of carrier protein, and active transport भी हो सकता है। लेकिन मोस्टली सबसे ज्यादा absorption किसके द्वारा? एक्टिव ट्रांसपोर्ट के द्वारा। कौन से आयंस के साथ? Na plus के साथ। सिम्पोर्ट के एंटीपोर्ट, बोला जिस डायरेक्शन में Na plus जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में जा रहे हैं, इसलिए इस ट्रांसपोर्ट को क्या बोलते हैं? Symport transport. ये सीधी सी बात ncert की जो लंबी चौड़ी कथा थी वो मैंने सीधी इस लाइन में समेट ली, बस यही थी absorption की मैकेनिज्म। पहली बात। दूसरी बात सुनना, दूसरी बात वो पूछेगा लिपिड का absorption कैसे होता है। बेटा फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल जो होते हैं वो इनसोल्यूबल है। वो कैसे इनसोल्यूबल है? वो वाटर में, ब्लड में कैसे इनसोल्यूबल। जब वो वाटर और ब्लड में इनसोल्यूबल है तो उनका डायरेक्टली absorption ब्लड में नहीं होता, इसलिए उनका absorption विलाई में प्रेजेंट लार्ज लिम्फ वेसल जिसको बोलते हैं लैक्टेल, उस लैक्टेल में होता है। किसमें होता है? उस लैक्टेल में होता है। चले कैसे हुआ, क्या कहानी थी, देखिए पहले सवाल पे आते हैं। सबसे पहले मैकेनिज्म समझते हैं। वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है mostly glucose, mostly glucose, amino acids ETC are absorbed through active process into the blood. एकदम सही बात है, हमने बोला मोस्टली का तो एक्टिव प्रोसेस ही होता है, बिल्कुल सही बात है, सिंपल ट्रांसपोर्ट के through. Some glucose amino acid, some glucose amino acid etcetera are also absorbed through simple diffusion and facilitated transport into the lacteal. भैया नहीं, ग्लूकोज का अमाइनो एसिड का absorption लैक्टेल में नहीं होता, इनका absorption तो किसमें होता है? ब्लड में। लैक्टेल में L for lacteal, L for lipid, lipid का absorption होता है। ये बात तो गलत बात है। Next, fatty acids and glycerol are soluble. अरे ना भाई, ग्लिसरॉल एंड फैटी एसिड जो थे ये नेचर में होते हैं हाइड्रोफोबिक। अरे जब हाइड्रोफोबिक है तो पानी में नहीं घुलेंगे, और ब्लड का भी तो, प्लाज्मा का भी तो 92, 92% पार्ट है वो सब पानी है, वाटर है। तो ये वाली बात भी क्या हुई? गलत बात हुई। ये कह रहा है मिशेल, याद करो fatty acid glycerol, fatty acid, glycerol, fat soluble vitamin जो थे ये सारे सारे क्या थे? इनसोल्यूबल। और ये बाइल सॉल्ट के साथ मिलके एक, एक अपने पास सोल्यूबल कोलोइडल स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करते हैं, और वो जो कोलोइडल ड्रॉपलेट बनाई वो कैसी होती है? सोल्यूबल। तो जब भी बोलेगा कि मीसेल जो कि सोल्यूबल ड्रॉपलेट है उसका फॉर्मेशन कहां पे होता है, आप कहोगे ल्यूमन ऑफ एलिमेंट्री कैनाल और ल्यूमन ऑफ इंटेस्टाइन में होता है। और वो इंटेस्टाइन में जो मीसेल बनी वो ही सबसे पहले विलाई की सेल that is enterocyte में एंटर होती है। तो ध्यान रखना, जब भी पूछे कि बताओ मीसेल कैसी स्ट्रक्चर है, आप कहोगे स्मॉल एंड सोल्यूबल ड्रॉपलेट है, एकदम सही बात है। कहां बनती है? ल्यूमन ऑफ इंटेस्टाइन में बनती है। तो वो कह रहा है which are produced into the enterocyte, enterocyte of intestinal mucosa, गलत बात है, वो बनती तो ल्यूमन ऑफ इंटेस्टाइन में है और फिर मीसेल किसमें एंटर होती है? एंटेरोसाइट में बनती है, एंटेरोसाइट से बाहर है, एंटेरोसाइट के अंदर तो जाके मीसेल टूट जाती है और टूट के फिर रिफॉर्म करती है किसको? काइलोमाइक्रोन को, और फिर काइलोमाइक्रोन जो थी वो चली जाती है किसमें? लैक्टेल में, और फाइनली लैक्टेल इन काइलोमाइक्रोन को किसमें डाल देती है? लैक्टेल इन काइलोमाइक्रोन को डाल देती है मेरे दोस्तों, कहां पे? आप कहोगे गुरुजी ब्लड स्ट्रीम में, वीनस ब्लड में, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में डालने का काम करती है। तो ये बात भी एकदम गलत बात है। तो यहां पे पूछेगा कि बताओ करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा था, सच्ची बात कौन सी थी? हम कहेंगे ज्यादा सच्ची बात तो गुरुजी पहली थी, बाकी सब तो फेंकुलोजी थी, फालतू की बात थी। चलूं मैं आगे, यहां तक की बात क्लियर है? यस, आगे देखिएगा। अगला सवाल ये रहा, एकदम बड़ा प्यारा सा सवाल आपकी स्क्रीन पे, बड़े ध्यान से देखना। ये कह रहा है read the following statements and find out the incorrect statement. Again incorrect देखना, बड़े ध्यान से देखना। वो कह रहा था pancreas is compound both exocrine and endocrine elongated organ situated between the limbs of C shaped duodenum. बिल्कुल सही बात है, पैंक्रियाज एक कंपाउंड ग्लैंड है, बिल्कुल सही बात है। कहां? ड्यूडेनम के दोनों लिम्स के बीच में, बिल्कुल सही बात है, एकदम सही बात है, सही बात है। चलिए भैया, ये कह रहा था exocrine portion secrete an alkaline pancreatic juice. हाँ, एक्सोक्राइन पार्ट को बोलते हैं एसिनाइयो पैंक्रियाज, जो कि पैंक्रियाटिक जूस का सिक्रीशन करता है, सही बात है। कंटेनिंग एंजाइम्स, बिल्कुल उसमें एंजाइम्स प्रेजेंट है। And endocrine part secretes hormone inulin, बड़े ध्यान से देखना वर्ड क्या लिखा है, इनुलिन एंड ग्लूकागोन। अरे भाई हार्मोन जो था वो था इंसुलिन, याद करो इनुलिन तो एक पॉलीसेकेराइड है which is polymer of beta fructose, beta fructose, जिसका काम जीएफआर को चेक करने का था, किडनी के फंक्शन को चेक करने का था। इसका मतलब मेरे दोस्त ये इनुलिन वर्ड क्या आ गया, ये इनुलिन वर्ड तो गलत वर्ड आ गया, इसलिए ये पॉइंट क्या हो गया, गलत, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। अगला कह रहा है mucus in saliva helps in lubricating. Yes, mucus जो था वो तो ऑयली मटेरियल था जो कि लुब्रिकेट करने का काम कर रहा था, मेन काम ही था उसका लुब्रिकेशन करना, बिल्कुल सही बात है। And adhering the masticated food particles into a bolus, बिल्कुल सही बात है। म्यूकस जो था वो ऑयली मटेरियल था, ऑयली मटेरियल क्या कर, कर रहा था, लुब्रिकेट कर रहा था।
ताकि फूड पार्टिकल्स एंड अपन बात करके चले बक्कल कैविटी की इनर सरफेस के बीच फ्रिक्शन को रिड्यूस किया जा सके, पहली बात। एंड दूसरी बड़ी बात, जो फूड के छोटे-छोटे पार्टिकल्स थे, जब हमने दांत से फूड मेटल को चबाया, चूइंग किया, तो उन छोटे-छोटे पार्टिकल्स को आपस में चिपका के उसे एक पेस्ट की फॉर्म में कन्वर्ट करना, और उस पेस्ट को ही तो अपन निगलने का काम करते हैं, उसी का तो डीग्लूटिशन, स्वेलोइंग करने का काम करते हैं, उसी को बोलते हैं बोलस। एकदम सही बात है, ऐसा ही हुआ। अगला क्या कह रहा है, the bolus is then conveyed into the pharynx and then into the pharynx and then and then into the oesophagus by peristalsis. भाई सब गलत बात है। हमने बोला जो बोलस था जब उसकी स्वेलोइंग किया तो फूड मैटर को स्वेलो करना, डिग्लूटिशन करना, वो एक रिफ्लेक्स एक्शन है। वो क्या है? एक रिफ्लेक्स एक्शन है। तो जब बोलस बना तो उस बोलस को स्वेलो किया, स्वेलो करके पहले गया फेरिंग्स में, फिर कहां गया, फिर हमने बोला गैलेट के द्वारा पहुंचा इसोफेगस में, और जब इसोफेगस में पहुंच गया तब जाके पेरिस्टेलसिस होगा। तो ये बात नहीं है, ये पूरा का पूरा पोर्शन जो था उसे बोलते स्वेलोइंग या डिग्लूटिशन, मतलब पेरिस्टेलसिस का यहां लेना देना नहीं है। पेरिस्टेलसिस तो इसोफेगस में जाने के बाद शुरू होगी, लेकिन बक्कल कैविटी से फूड मेटल को इसोफेगस तक ट्रांसफर करने का काम, गैलेट में डालने का काम करना, वो स्वेलिंग वाला, डिग्लूटिशन वाला पार्ट था। मतलब ये वाला पॉइंट भी क्या है, गलत। तो इनकरेक्ट कौन से हुए, बी वाला इनकरेक्ट हुआ एंड डी वाला इनकरेक्ट हुआ, बी एंड डी इनकरेक्ट। इसका मतलब आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया अपने पास डी, that is चार, डी that is चार। चले भाई साहब, तुम चपाती खाते खाते बात करते रहते हो, तुम्हें यह थोड़ी पता चला कि तुमने खाना जो खाया था वो निगला कि नहीं निगला। इसका मतलब खाना नॉर्मली कोई खाता हुआ व्यक्ति खाना जो निगलता है वो अपने आप ऑटोमेटिकली चुइंग किया और जो ही चुइंग हुआ ऑटोमेटिकली उसको निगल लेगा। तो इसका मतलब ये निकला ncert पढ़ी होगी। अब एक वीक neet का बच्चा अगर अब भी नहीं पढ़ी तो फिर क्या करेगा मेरे भाई? देख उसने डायरेक्ट लिख रखा है कि फूड मेटल की स्वेलोइंग करना एक रिफ्लेक्स एक्शन है और रिफ्लेक्स एक्शन इनवॉलेंट्री है, इनवॉलेंट्री है, ये बात ध्यान रखना।